स्वागत है आप सभी का हिंदी Explain TV पे। आज हम देखने जा रहे हैं एक बहुत ही मस्त मोटिवेशनल मूवी जो कि एक रियल बायोपिक है। तो फिल्म की मैं ज़्यादा डिटेल नहीं दूंगा, चलिए इसको हम देखते हैं फिर बात करते हैं। आज की हमारी कहानी बहुत ही ज़्यादा मस्त होने वाली है। ये कहानी एक गरीब लड़के की जिसे बैडमिंटन प्लेयर बनना था। उसकी फैमिली बहुत ही ज़्यादा गरीब थी, इसलिए वो लोग इसको सपोर्ट नहीं किया करते थे। फिल्म की शुरुआत में हम ली को देखते हैं जो कि बहुत गरीब लड़का है, जो कि बहुत गरीब फैमिली से बिलोंग करता है। इसके फादर इसको हमेशा डांटते पीटते रहते हैं कि पढ़ाई करो ताकि तुम्हारा फ्यूचर जो है वो अच्छा हो जाए, तुम एक अच्छी नौकरी कर सकते हो। इसकी फैमिली में इसकी मॉम है, इसकी एक बहन है और एक इसका भाई होता है। आज शाम को कोरिया एंड मलेशिया के बीच इंटरनेशनल बैडमिंटन का मैच होने वाला होता है। इसके घर पर टीवी नहीं है, इसलिए इसके फादर मैच को देखने के लिए किसी कैफ़े में जाने वाले हैं ताकि वहाँ पर मैच को देख सके, क्योंकि ये भी बैडमिंटन के काफ़ी अच्छे खासे फ़ैन होते हैं। ली कहता है कि मुझे भी जाना है, बट वो इसको नहीं लेकर जाते हैं। पर इसके भाई बहन रात को इसको चुपके से इसको घर से बाहर निकलने में हेल्प कर देते हैं। ये भागकर कैफ़े पहुंचता है और वहां पर जाकर मैच देखता है। इसका भाई भी इसको देख लेता है और अपने कंधे पर बैठाकर इसको मैच दिखाता है। मलेशिया की टीम बहुत बुरी तरह से यहाँ पर हार जाती है और इसके फादर इसको पकड़ लेते हैं। यहाँ पर ये अपने फादर से कहता है कि मैं मलेशिया की तरफ से खेलना चाहता हूँ। इसके फादर कहते हैं कि तू पागल है, कुछ भी बोलता रहता है, और इसको मार पीट कर घर ले जाते हैं। स्कूल में इसके क्लासमेट इसको बैडमिंटन नहीं खिलाते हैं क्योंकि ये बहुत ही महंगी चीज़ होती है, उनका कहना है। और ली बहुत ही गरीब फैमिली से बिलोंग करता है, इसलिए इसको काफ़ी बुली भी होना पड़ता है स्कूल में। एक दिन ये शॉप पर जाता है जहाँ पर बहुत सारे बैडमिंटन बिक रहे होते हैं। यहाँ पर उसको अंकल रे मिलते हैं। इन्हें पता है कि ली को बैडमिंटन चाहिए पर इसके पास पैसे नहीं होते, इसलिए वो इसको कहते हैं कि तुम मेरी बैडमिंटन बनवाने में हेल्प कर दो, मैं तुमको कुछ सामान दे दूंगा यहाँ से। और वो इसको शाम को एक शटर कॉक देते हैं। अब यहाँ पर रैकेट तो है नहीं, तो बस शटर कॉक है, इसलिए ली पेन से शटर कॉक को मार मार कर खेल रहा होता है। पड़ोसियों को लगता है कि ये लड़का पागल हो गया है। ये अपने फ्रेंड को भी बुलाता है खेलने के लिए, बट उसके ऊपर काफ़ी एग्रेसिव होकर खेलता है, जिस वजह से उसको चोट लग जाती है और वो यहाँ से भाग जाता है। ली एक दिन वहीं के बने एक एकेडमी में जाता है, वहाँ पर अपना नाम लिखवा देता है, पर इसके पास रैकेट नहीं होता तो इसको खेलने नहीं दिया जाता है। अंकल रे भी यहीं पर आए हुए हैं, वो इसको अपना रैकेट देते हैं और ये पहली बार अपनी ज़िंदगी में रैकेट पकड़ा इसने अपनी हाथों में और उससे खेलता है। ये गिरता है, उठता है और इसको फील हो जाता है कि ये काम बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। पर वो दूसरे प्लेयर को देखता है, उनसे कुछ सीखता है। अब इस चीज़ का इसको शौक है, इसलिए काफ़ी जल्दी इसको सीख लेता है। जैसे हमारे किसी में इंटरेस्ट होता है तो हम जैसे उसको काफ़ी जल्दी पकड़ लेते हैं कि हाँ ठीक है, ऐसे करना है। तो आज यहाँ पर एक नॉर्मल सा टूर्नामेंट खेला जा रहा था जिसके अंदर ये जीत भी जाता है, इसको एक ट्रॉफी भी मिलती है और अंकल रे रैकेट भी इसको ही दे देते हैं इसी खुशी में। ये ट्रॉफी और रैकेट लेकर घर आता है, अपने फादर को इसी खुशी में ट्रॉफी दिखाता है, बट इसके फादर बिल्कुल खुश नहीं होते। वो रैकेट को इसके तोड़ देते हैं और इसके पीछे पीछे एक कोच भी आ गए हैं इसके घर तक, जिनकी नज़र इस पर पड़ गई थी कि ये एक अच्छा प्लेयर है। यहाँ पर वो कहते हैं कि मैं इसको अपनी एकेडमी में एडमिशन दिलवाना चाहता हूँ, वो फ्री में हम वहाँ पर इनको सिखाएंगे।
बट इसके फादर रैकेट को तो तोड़ ही चुके थे, अब इसको भी मारते पीटते हैं, ट्रॉफी को वापस कर देते हैं और कहते हैं जाओ यहाँ से। और यहाँ पे कुछ नहीं हो पाता है। अब ली रोज अंकल रे की दुकान पर जाता है और वहाँ पे रैकेट बनाने का काम करता है। वहीं पर एक दिन एक आदमी आता है जो इससे कहता है कि हम चैरिटी के लिए बैडमिंटन के मैच करवाते हैं, क्या तुम मेरे लिए खेलोगे? ये एक तरह का 2 नंबर का बैडमिंटन का मैच होता है जहाँ पर लोग पैसे लगाते हैं, एक तरह के हम इसको गैम्बलिंग मान सकते हैं जहाँ पर सट्टा चल रहा होता है। ये आदमी को पता है कि ली अच्छा खेलता है, इसलिए इसको लेने के लिए आया हुआ है यहाँ पर। यहाँ पर इसके ओपोनेंट में काफ़ी यंग उम्र के जो होते हैं लोग हैं और यहाँ पर मैच होता है और ली यहाँ पर काफ़ी बार हार जाता है। ये आदमी इसको कहता है कि देखो अगर तुम जीतोगे तो तुम्हारी फैमिली तुमको प्राउड करेगी और चैरिटी में बहुत सारे पैसे जाएंगे, उसकी हेल्प हो जाएगी। ली अच्छे से खेलता है और जीत जाता है। ये आदमी लास्ट में इसको एक झूठी मूठी नकली सी ट्रॉफी भी दे देता है ताकि ली को लगे कि ये एक टूर्नामेंट था, बल्कि ये टूर्नामेंट नहीं था, बिल्कुल 2 नंबर का यहाँ पर गैम्बलिंग का काम होता है अंडरग्राउंड में। अब ली यहाँ पर रोज आने लग गया है और इन लोगों को गैम्बलिंग करवा के पैसे जितवाता है, जबकि उसको कुछ आइडिया भी नहीं है कि वो कर क्या रहा है। और यहाँ से रोज एक फेक ट्रॉफी उठाकर घर ले जाता है। अब ट्रॉफियों का घर पे पहाड़ उठने लग गया है और तभी इसके फादर को एक दिन पता चल जाता है इस बारे में। उसको ढूंढने के लिए घर से निकल जाते हैं और रास्ते में हमें एक पास्ट दिखाया जाता है जहाँ से हमें पता चलता है कि इसके फादर भी एक बैडमिंटन प्लेयर थे जो कि गैम्बलिंग के लिए खेला करते थे। एक दिन इन्हें एक मैच फिक्सिंग का ऑफर आता है, इन्होंने मना कर दिया तो उन लोगों ने गुंडे भिजवा दिए इनकी और इनके एक फ्रेंड के पीछे। ये तो भागने में सफल हो गए थे, बस इनके फ्रेंड की जान चली गई थी उस दौरान। अब यहाँ पर इसके फादर को यही डर है कि कहीं मेरे बेटे की हालत भी ऐसी ना हो जाए, इसलिए ये अपने बेटे को मारते पीटते रहते हैं और ये सब खेलने से मना करते हैं। यहाँ पर ये आ गए हैं और अपने बेटे को ऐसे खींच कर लेकर जाने लग जाते हैं। बट जो ये गैम्बलिंग करवाता है ओनर, जो कि गुंडा माफिया है, वो यहाँ पर आ जाता है। ये कहता है कि अगर तुम लोगों को यहाँ से जिंदा निकलना है तो दोनों बाप बेटे मैच खेलो और जीत के दिखाओ। यहाँ पर दोनों फादर एंड सन पहली बार एक डुओ खेलते हैं ओपोनेंट के साथ, जिसके अंदर ये दोनों काफ़ी अच्छे तरीके से जीत जाते हैं। इसके फादर अपने बेटे की स्किल्स को देखकर काफ़ी इंप्रेस होते हैं और वो कहते हैं कि ठीक है, तुम कोच के साथ ट्रेनिंग के लिए जा सकते हो। बहुत खुश होता है। अगले दिन ये ट्रेनिंग लेने जाता है, जहाँ पर हम देखते हैं कि इसकी हाइट जो है वो सबसे छोटी होती है। यहाँ इसे ट्रेनिंग करवाई जाती है, जहाँ ये काफ़ी चीटिंग भी करता है। कुछ दिनों बाद इंटरनेशनल सिलेक्शन वाले आते हैं, कोच अपनी तरफ से ली को भेजते हैं कि ये सबसे अच्छा खेलता है और यहाँ पर ये जीत भी जाता है, पर सिलेक्शन वाले इसको रिजेक्ट कर देते हैं, वो लेकर नहीं जाते क्योंकि इसकी हाइट जो है वो कम होती है। ओके, तो स्टोरी अब यहाँ पे इतनी तेज इसलिए चल रही है क्योंकि ये एक रियल बायोपिक मूवी है जिसमें कि हमें पूरी उसकी लाइफ दिखाई जाएगी। तो ये अब रात भर अपने आप को पहले कोसता है और हाइट बढ़ाने के लिए काफ़ी अब मेहनत करने लग जाता है। अब रोज़ सुबह उठ के ये प्रैक्टिस करता है, उछलता है, चीज़ों को ऊपर कूद कूद के टच करने की कोशिश करता है और खाना भी वही खाता है जिससे कि हाइट बढ़ती है। अब रोज़ ऐसे ही करने लग गया ये और काफ़ी साल बीत जाते हैं और ये अब थोड़ा लंबा हो गया है क्योंकि अब इसकी एज भी बढ़ गई है। और फिर से सिलेक्शन का डे आ जाता है। मैच के दौरान इसके घुटने में चोट लग जाती है, वो भी बहुत ही खतरनाक, बट फिर भी ये मैच खेल रहा होता है। ये बात यहाँ के काउंसलिंग के कोच को काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट करती है। कहते हैं कि लड़का जो है ये चोट लगने के बाद भी खेल रहा है, तो ये एक अच्छा लड़का, एक अच्छा प्लेयर बन सकता है और इसे सिलेक्ट करने की बात कहते हैं। यहाँ से इसका सिलेक्शन हो जाता है। फिर यहाँ से ये एक बड़ी एकेडमी में जाता है जो कि इंटरनेशनल लेवल का मैच करवाते हैं, जैसे कि एक कंट्री से दूसरी कंट्री के बीच में। यहाँ पर कुछ टेस्ट होते हैं जिसके अंदर इसका स्टेमिना जो है वो काफ़ी कम होता है, ये ज़्यादा दौड़ नहीं पाता, ज़्यादा सामान नहीं उठा सकता, जिम के अंदर कुछ कर भी नहीं पाता ये ज़्यादा, मतलब एक तरह से बाकी बच्चों से ये कमज़ोर होता है। यहीं पर इसको एक लड़का मिलता है जिसको हम बुली मान सकते हैं। ये इसको एक मैच के लिए चैलेंज करता है, इसका नाम चेंग होता है। फिर चेंग और ली का एक मैच होता है। इसके जो हेड कोच होते हैं आगे वो इनको देख रहे होते हैं और यहाँ पे ली हार जाता है। अब इसको इन गंदे लड़कों का काम करना पड़ेगा। अगले दिन क्लास में ली एक लड़की से मिलता है, इस लड़की का नाम मियाओ होता है और ये इसको पसंद भी करने लगा है। पर चेंग भी इस लड़की के साथ यहाँ पर आकर काफ़ी फ्लर्ट करता है। चेंग वही गंदा लड़का, और ली को भी अब बहुत सी मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा है। वो सबसे कमज़ोर है, इसलिए वो अपने आप पर मेहनत करता है, दौड़ता है, प्रैक्टिस करता है, जिम करता है। और जैसे कि हमें पता है कि हम किसी चीज़ को अगर रोज़ करें तो हम उसमें बहुत ही अच्छा कर सकते हैं। टाइम बहुत तेज़ी से चलने लगता है एंड मियाओ भी अब इसकी गर्लफ्रेंड बन गई है और अब ली परफेक्ट होने लगा। एक दिन टूर्नामेंट के लिए सभी यहाँ से जा रहे होते हैं, इसको भी सिलेक्ट कर लिया गया होता है। ये बहुत ज़्यादा खुश होता है, पर मेन टाइम पर इसको निकाल दिया जाता है। कोच कहते हैं कि तुम आराम करो, तुम्हारे घुटने में अभी चोट लगी हुई है, तुम नहीं खेल सकते। बट ली कहता है कि नहीं, मैं खेल सकता हूँ। बट बस का जो डोर है वो बंद कर दिया जाता है। ये पीटता रहता है बट कोई फ़ायदा नहीं होता। ली वापस घर आ जाता है। कुछ दिन यहाँ बिताने के बाद वो वापस अकेडमी जाता है। सब यहाँ पर आ चुके हैं। यहाँ पर जो कोच है इसके घुटने को टेस्ट करते हैं बट उसके अंदर अभी भी कोई सुधार नहीं है, अभी भी वो घायल ही है। और इन्हीं सब के बीच इसकी गर्लफ्रेंड मियाओ जो थी वो भी इससे ब्रेकअप करके चली जाती है। ली बहुत रोता है क्योंकि इसको अब कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा होता है, ना तो ये खेलने के लायक है और अब तो इसकी गर्लफ्रेंड भी चली गई है और अब ये घर भी नहीं जा सकता है। यहाँ एक दिन ये हेड कोच की वाइफ से मिलने जाता है जो इसे बताती है कि कोच का भी एक बेटा था जिसे ये बैडमिंटन खिलाना चाहते तो उसके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर था, वो कुछ कर नहीं पाया। और जो कोच है इसलिए ली को इतना परफेक्ट बनाना चाहते हैं क्योंकि वो अपने बेटे की तरह मानते हैं इसको। ये सारी बातें जानकर ली काफ़ी खुश होता है। उसको पहले लगता था कि कोच उसके साथ भेदभाव करते हैं बट ऐसा नहीं है। वो उसी रात कोच से मिलने जाता है, उनके साथ प्रैक्टिस करता है और उनके लिए इसके मन के अंदर जो प्यार इज्जत थी वो थोड़ी बढ़ जाती है। यहाँ टीवी पर दिखाया जा रहा है कि मियाओ भी अब टूर्नामेंट जीत चुकी है। ली उससे कॉन्टैक्ट करता है और मियाओ जो है इसको रिप्लाई भी देती है। अब ऐसे ही ली अपना जो सारा फोकस है वो प्रैक्टिस पर लगाने लगा है और टाइम आ जाता है 2004 का, जहां थॉमस कप एशिया होने वाला था। ली यहाँ खेलने के लिए जाता है और हार जाता है। फिर टाइम आता है 2015 का, जहाँ पर हांगकांग में सेमीफाइनल के अंदर तक ये पहुंच गया था, बट वहाँ पर सेम प्लेयर से ये हार जाता है जिससे ये लास्ट 2004 में हारा था। अब जो मलेशिया बैडमिंटन काउंसलिंग वाले होते हैं वो ली के ऊपर और ज़्यादा दाव नहीं लगाना चाहते। एक तरह से वो इनकी कंट्री को प्रेजेंट कर रहा था बट वो अच्छा नहीं कर पा रहा, इसलिए ये कहते हैं कि हम अगले टूर्नामेंट में किसी और को रखेंगे। और जो इसके कोच होते हैं उनको इस पर पूरा भरोसा होता है। वो कहते हैं कि मैं अपने ऊपर सारी जिम्मेदारी लेकर उसको एक मौका और दे दो खाली बस खेलने के लिए। ली बहुत मेहनत करता है। जो इसके कोच होते हैं वो इसको चिल्लाते हैं, गुस्सा करते हैं, प्यार भी करते हैं, सारी चीज़ें सिखाते हैं इसको कि तू कर, ऐसे कर। और ऐसे ही फिर से एक 2005 के एंड में इंग्लैंड में एक टूर्नामेंट हो रहा होता है। सेमीफाइनल में फिर से ली हार जाता है और इस बार इन दोनों को काउंसलिंग से बहुत ही बुरी तरह निकाल दिया जाता है। टीम में भी अब ये नहीं रह गया है। और इसके कोच कहते हैं कि तुम्हें ये याद करना होगा कि तुमने ये सब शुरू क्यों किया था।
तुमने क्यों खेलना शुरू किया था और अब तुम इतनी बुरी तरह से हार रहे हो। ली वापस यहाँ से अपने घर जाता है जहाँ पर वो बचपन के दिन बिताया करता था और अपने ओल्ड कोच से मिलता है। ली अपनी लाइफ की फर्स्ट ट्रॉफी को भी देखता है जो कि उसने उस दिन जीती थी। और फिर से टाइम आ जाता है अब 2006 का, मलेशिया में होने वाला है इस बार बहुत बड़ा एक टूर्नामेंट। यहाँ पर हम देखते हैं कि जो शेंग था वही गंदा वाला लड़का, वो खेला करता है अब इनकी तरफ से, बट उसको चोट लग गई है, इसलिए काउंसलिंग वालों ने इस बार ली को रख लिया उसकी जगह। पूरे कंट्री की नज़र ली पर होती है, सबको इसके ऊपर भरोसा है कि ये कुछ ना कुछ कर ही देगा। और मैच शुरू हो जाता है। ली फिर उसी प्लेयर से मिलता है जिससे ये 2 बार पहले हार चुका है। दोनों में काफ़ी बराबरी की टक्कर चल रही होती है, दोनों एक एक जीत रहे होते हैं और ली अब हारने लगा है। पूरी कंट्री की नज़र उस पर बनी हुई है। फिर ये याद करता है उन सभी लोगों को जिन्होंने इसको सपोर्ट किया, इसकी मॉम ने, इसके अंकल री ने, ओल्ड कोच ने, फिर न्यू कोच ने। और काफ़ी देर तक मैच चलता है यहाँ पर और पूरी कंट्री ली के लिए प्रे कर रही होती है यहाँ पर। और ये फाइनली जीत जाता है और बहुत ज़्यादा सभी खुश होते हैं और इसकी गर्लफ्रेंड मियाओ भी इसके पास आ जाती है। टाइम से ली अभी तक मैच खेलता आ रहा है। और ये एक कहानी जो है मलेशियन बैडमिंटन प्लेयर की, जिसका नाम है ली चोंग वेई, और ये बहुत ही पॉपुलर है बैडमिंटन की दुनिया में जो है। और 4 सालों तक वर्ल्ड के नंबर 1 बैडमिंटन प्लेयर बनकर रहे थे ये। मतलब काफ़ी बैडमिंटन जिसको पता होगा वो इनको पक्का जानते होंगे। जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि बायोपिक है, तो हाँ ये उनकी लाइफ के ऊपर मूवी बनाई गई है। और ये होता है कि कुछ करने का जब जोश होता है मन के अंदर कि भाई हम कर सकते हैं ऐसा कुछ, तो हो ही जाता है। अगर बचपन में कितनी मुसीबतें थी यार, मतलब कि कैसे कैसे उसने किया बैडमिंटन का जुगाड़ करना। कोई और होता तो कहता छोड़ो यार बैडमिंटन ही नहीं, ये खेलेंगे क्या, ऐसा कुछ वो बंदा बोलता है। जैसे कि हमारे पास कुछ साधन नहीं होता है, कुछ करना होता है तो लगता है कि नहीं है यार हमारे पास, तो क्या ही करे, छोड़ो हाँ कुछ और कर लेते। बट नहीं, उसके अंदर था एक कि हाँ यार मैं कर सकता हूँ। उसने जुगाड़ किया, तरीके अपनाए। मैं बहुत से लोगों को जानता हूँ जो कुछ ना कुछ जुगाड़ करके बहुत सी चीज़ें कर लेते हैं। एक तरह से बहाना ही हो जाएगा ना कि जैसे यार करना था बट ये तो है ही नहीं मेरे में, चलो छोड़ो छोड़ दो। बट नहीं, उसने किया और आज वो यहाँ पर है। तो या मूवी यही थी। अच्छी लगी वीडियो को तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अगर मेरी आवाज़ पहली बार सुन रहे हो तो और भी वीडियोस देख लो जाकर। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।